स्वागत है दोस्तों अपने YouTube channel rajabhoj iti पे। दोस्तों जैसे सबको मालूम होगा कि आपके प्रैक्टिकल के एग्ज़ाम एक अगस्त से चालू हैं और आपको कैसे कॉपी लिखना है, कैसे एग्ज़ाम में बैठना है, कैसे कॉपी में क्या-क्या लिखा जाता है, प्रैक्टिकल के बारे में मैं आज कंप्लीट आपको जानकारी दिखा दूंगा। इसमें से जो पिछले साल पेपर आया था, पिछले साल का पेपर कैसा था, क्या क्वेश्चन पूछा था, वो भी मैं ज़रूर दिखाऊंगा, लास्ट तक ज़रूर बने रहना। चलिए आते हैं, जैसे आज फर्स्ट नंबर दिखा देते हैं कि कॉपी। देखिए आपकी कॉपी कुछ इस तरह की रहती है जो आपके प्रैक्टिकल एग्ज़ाम पे दी जाती है स्टूडेंट को, क्योंकि सबको मालूम होगा जो प्रैक्टिकल होता है तो प्रैक्टिकल ऑफलाइन होता है और ऑफलाइन में कुछ कॉपियाँ दी जाती हैं और जो कि बच्चे क्वेश्चन उसी में लिखते हैं। मैं इसमें बताऊंगा कि आप कैसे क्वेश्चन लिख सकते हो, क्या-क्या लिखना पड़ता है और कॉपी में क्या-क्या चीज़ें भरनी चाहिए, आप ज़रूर इसको देखिए। और लास्ट में मैं ये भी बताऊंगा कि आपका पेपर कैसा आता है, पेपर में क्वेश्चन कैसे आते हैं, इंग्लिश में रहता है या हिंदी में रहता है, आपको ये भी जानकारी मिल जाएगी। आप लोग यदि चैनल में नए जुड़े हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको इसी तरह के नए-नए नोटिफिकेशन, नए-नए अपडेट मिलता रहेगा। अब आपको मैं बता दूं कि जो कॉपियाँ होती हैं दोस्तों, तो कॉपियाँ लाइनिंग बाई भी होती हैं और प्लेन भी होती हैं, तो आप ये घबराइए मत, कहीं-कहीं लाइनिंग वाले भी यूज करते हैं लोग, कहीं-कहीं प्लेन भी यूज करते हैं। तो मैं अभी लाइनिंग वाली लेकर ही आया हूँ, लाइनिंग वाले में ही बता देता हूँ और लाइनिंग वाली ही आपको शायद मिले, प्लेन भी मिल सकती है, बट कोई दिक्कत इशू नहीं होता, बट आपको यही होना चाहिए कि आपको कॉपी मिलनी चाहिए। अब इसमें क्या-क्या चीज़ मेंशन करनी पड़ती है और कहाँ से आपको क्वेश्चन लिखना पड़ता है, तो और क्वेश्चन में क्या-क्या लिखना पड़ता है। सबसे पहले तो आप अपना एड्रेस पूरा चीज़ फिल करोगे, जैसे अनुक्रमांक का मतलब होता है रोल नंबर, रोल नंबर भरोगे। विषय क्या होता है कि प्रैक्टिकल जो होता है, प्रैक्टिकल इंग्लिश शब्द होता है, उसका हिंदी होता है प्रयोगात्मक, क्योंकि यहाँ पे आप हिंदी में विषय लिखे हो तो आप प्रयोगात्मक लिखोगे। और व्यवसाय पे आपका ट्रेड Electrician है तो Electrician लिखोगे, यदि आपका ट्रेड फिटर है तो आप फिटर भी मेंशन कर सकते हो। बहुत से लोग व्यवसाय में नौकरी लिख देते हैं, कृषि लिख देते हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है। व्यवसाय का मतलब होता है ट्रेड, आप कौन से ट्रेड से आईटीआई कर रहे हो। फिर इसके बाद परीक्षा केंद्र का नाम, आपका परीक्षा सेंटर कहाँ पे दिया गया है, आप जहाँ पे आईटीआई कर रहे हो सेल्फ सेंटर है, आपके स्वयं हॉल टिकट में लिखा रहेगा, तो आपको देखना है कि परीक्षा केंद्र का नाम क्या है, एग्जाम सेंटर, इसको बोलते हैं एग्जाम सेंटर। यहाँ पे केंद्र यानी संस्था की मोहर लगी होनी चाहिए, क्योंकि संस्था की मोहर लगी रहेगी तभी आपकी कॉपी वेरीफाइड रहेगी। डेट, आपका एग्जाम डेट डालना है कि आपके एग्जाम कितने तारीख को हो रहा है, वहाँ पे दिनांक डालना है। और सबसे इम्पोर्टेंट जो इसमें होता है वो होता है अनुक्रमांक, यानी जिसको आप लोग बोलते हो रोल नंबर।
जब तक आपने अपना रोल नंबर नहीं लिखोगे तो वैलिड कॉपी नहीं होगी, क्योंकि उसी से आपका रिजल्ट बनता है, उसी से आपका नंबर मिलेगा। तो रोल नंबर कुछ बारह चौदह अंकों का होता है, उसमें से अंकों और शब्दों दोनों तरह से लिखना, जैसे अंकों में शून्य है, एक है, आठ है, जो भी है, तो आपको कुछ इस तरह लिखना है, अंकों में और शब्दों में दोनों तरह के रोल नंबर फिल करनी है। तो ये चीज़ रही जो जनरल इन्फॉर्मेशन है, जनरल चीज़ें होती जो आप सभी स्टूडेंट को करना होता है, कोई भी ट्रेड से आप आईटीआई कर रहे हो। फिर इसके बाद यदि देखा जाए तो आप आते हैं क्वेश्चन पर। तो सबसे पहले क्या होता है कि आदमी जैसे रोल नंबर और सारा चीज़ कंप्लीट होने के बाद उसके नीचे से ही चालू कर देता है क्या लिखना। एक्सपेरिमेंट नंबर वन यानी क्वेश्चन नंबर वन भी डाल सकते हो या एक्सपेरिमेंट नंबर वन भी डाल सकते हो, क्योंकि यहाँ पे प्रैक्टिकल हो रहा है तो प्रैक्टिकल में अक्सर एक्सपेरिमेंट नंबर ही डाला जाता है कि हम कौन सा क्वेश्चन कर रहे हैं, कौन सा एक्सपेरिमेंट नंबर कर रहे हैं। प्रॉपर हेडिंग डालनी है। यदि आप black page, black pen heading डालने के लिए यूज कर रहे हो तो उससे बेहतर कुछ नहीं हो सकता, क्योंकि जो आपकी कॉपी चेक करेगा तो आपके कॉपी के साफ सुथरा स्वच्छता पर ही नंबर मिलेगा। अब यहाँ पे जैसे ऑब्जेक्ट यानी उद्देश्य की बात किया गया है तो वहाँ उद्देश्य में वही होता है कि जो आपका क्वेश्चन आया था, क्वेश्चन क्या पूछा गया है वही आपको फिल करना है। जैसे उद्देश्य में लिखा गया है कि सीढ़ी पर प्रकाश के लिए बल्ब व टू वे स्विच का प्रयोग, ये हुआ ऑब्जेक्ट यानी उद्देश्य। ठीक, ध्यान देना, ऑब्जेक्ट वही होता है जो क्वेश्चन पूछा गया है। अब यहाँ पे क्वेश्चन यही पूछा गया कि सीढ़ी पर प्रकाश के लिए बल्ब व टू वे स्विच का प्रयोग। अब इसके बारे में आप क्वेश्चन तो लिख लिए, उद्देश्य डाल दिए, हेडिंग डाल दिए, सब कुछ डाल दिए, बहुत विधिवत। क्या होता है, कॉपी साफ़ सुथरी होती है तो चेक करने वालों को दिक्कत नहीं जाती और नंबर देने में उसमें कोई घबराहट नहीं होती। ठीक, तो इस तरह के करना है उद्देश्य में। फिर आना है कि हम उस उद्देश्य का, उस क्वेश्चन के यदि सॉल्व करना चाहते हैं तो क्या-क्या आवश्यक सामग्री की आवश्यकता पड़ती है टू वे स्विच लगाने के लिए। यहाँ रिक्वायरमेंट मटेरियल लिख लेना है, आवश्यक सामग्री जैसे कॉम्बिनेशन प्लायर, पेचकस, नाइफ यानी चाकू, poker, hand drill machine, PVC, casing, तार, बटन होल्डर। मतलब ये चीज़ आपको ज़रूरत पड़ेगी, आवश्यक सामग्री है, तो ये रिक्वायरमेंट मटेरियल आपको फिल करना पड़ेगा, लिखना पड़ेगा। ये चीज़ हो गई। अब इसके बाद क्या होता है कि सेफ्टी रिक्वायरमेंट।
अब तो आवश्यक सामग्री होने के बाद आपको कुछ सेफ्टी भी रखना है काम करते समय, तो आपको ये भी लिखना है कि सुरक्षा सावधानियाँ में ये होना चाहिए। दो तीन ऑप्शन आप डाल सकते हो। कोई भी तार बीच से कटा ना हो, ऑप्शन सॉरी कॉलम नंबर एक हो गया। दूसरा नंबर डाल सकते हो कि जॉइंट कसे हुए होना चाहिए। तीसरा नंबर ये भी डाल सकते हो कि केसिंग केपिंग सही से फिट हो, तो ये सेफ्टी पर्पस है, ठीक। ये चीज़ आपको बहुत अच्छे से लिखना है। फिर आता है वर्किंग मेथड। वर्किंग मेथड यानी कार्यविधि। कार्यविधि कैसे की जाती है, जैसे सबसे पहले कनेक्शन की ड्राइंग बनाते हैं। जो आप कनेक्शन दिया गया है, जो क्वेश्चन पूछा गया, एक्सपेरिमेंट पूछा गया है, तो उसका सबसे पहले ड्राइंग बनाते हैं। तो ये चीज़ कुछ इस तरह के लिखा जाता है प्रॉपर, ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। फिर इसके बाद जैसे नेक्स्ट दिया गया है परिणाम, आप उद्देश्य, आवश्यक सामग्री, वर्किंग मेथड लिखने के बाद आपका परिणाम क्या आया, परिणाम भी लिखना पड़ता है। जैसे टू वे स्विच का प्रयोग करके बल्ब को संचालित सफलतापूर्वक किया गया, यानी आप टू वे स्विच का यूज किया जिसके चलते आपका सफलता सफलतापूर्वक काम हो गया है। ये हुआ रिजल्ट यानी परिणाम इसको बोला जाता है। ये एक्सपेरिमेंट नंबर एक, ये इतना कंप्लीट हो गया, इसमें आपको कोई नंबर नहीं कटेगा। फिर उसके नीचे जस्ट आप एक्सपेरिमेंट नंबर दो चालू कर दोगे। उसी तरह जैसे मैं इसके पहले बताया था, ऑब्जेक्ट यानी उद्देश्य, आवश्यक सामग्री, वर्किंग मेथड, सुरक्षा सावधानी, तो यही इसी तरह आप प्रॉपर लिखोगे तो आपका किसी भी प्रकार का नंबर कटने वाला नहीं है। ये चीज़ आपको ध्यान पे हो गई होगी, आपने बिल्कुल श्योर हो गए होगे कि आपको कॉपी कैसे लिखनी है, क्योंकि सारे स्टूडेंट को यही डाउट रहता है कि सर हमें प्रैक्टिकल पे लिखना क्या है, कैसे लिखना है। तो सिर्फ छोटा सा मैं वीडियो यही बना के आपको बताया हूँ कि आपको इस तरह से लिखना है और यही चीज़ लिखना है, मेंशन करनी है, ठीक। ये रही डाउट की बात ख़त्म। अब मैं आपको पुराना पेपर इलेक्ट्रीशियन का दिखा देता हूँ कि क्वेश्चन क्या आता है और क्वेश्चन कैसे आता है, वो चीज़ आपको मैं ज़रूर दिखा देता हूँ। अब ये देखिए, मैं आपके सामने एक पेपर दिखा रहा हूँ। ये पेपर है इलेक्ट्रीशियन का, और सेमेस्टर हो या ईयरली हो, कोई भी हो, क्वेश्चन सेम ही आते हैं, क्वेश्चन में कोई दिक्कत नहीं जाती। टाइमिंग दिया गया आठ घंटा, मार्क्स दिए गए दो सौ सत्तर नंबर, और कोड है आपका पेपर कोड दिया गया है। अब यहाँ पे जैसे दिया गया है तीन क्वेश्चन, ठीक, तीन क्वेश्चन में दिया है कि अटेम्प्ट ऑल क्वेश्चन, आपको ऑल क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है। जैसे क्वेश्चन फर्स्ट नंबर दिया है कि full wave rectifier circuit and without filter circuit show the various wave form C R O. Second number single phase transformer के बारे में दिया गया है।
और ये जो थर्ड नंबर दिया है कि assemble and domestic and control and electric bill for two way location using lamp. Two way का मतलब होता है जो टू वे स्विच होती है उसी का कनेक्शन करना है। क्वेश्चन तीन या चार से ज़्यादा कभी नहीं आए, मैक्सिमम तीन ही आते हैं क्वेश्चन जो प्रैक्टिकल पे होते हैं। और क्वेश्चन आते हैं जो तो इंग्लिश में रहता है। यदि आपको समझ में नहीं आ रहा है इंग्लिश में क्वेश्चन तो आपके जो एग्जामिनर होते हैं जिनकी ड्यूटी लगी है उनसे आप कन्वर्ट करा सकते हो हिंदी में, वो आपको बता देंगे कि हिंदी में इसका अर्थ क्या होगा, आपको क्या बनाना है। तो ये कुछ तीन क्वेश्चन हो गए इलेक्ट्रीशियन के जो आपके इसी तरह अभी जो होंगे एग्जाम एक तारीख से इसी तरह के क्वेश्चन पेपर आता है। ज़रूर ध्यान दीजिए और आप लोग तैयारी कर लीजिए। प्रैक्टिकल की कुछ चीज़ें, नई नई चीज़ें पढ़ लीजिए, छोटा मोटा इंटरव्यू के क्वेश्चन भी तैयार कर लीजिए, क्योंकि हर बार इसी जैसे आपका तीन क्वेश्चन आया इसी से रिलेटेड आपको इंटरव्यू क्वेश्चन में बुलाया जाएगा और आपका इसी से रिलेटेड इंटरव्यू क्वेश्चन भी होगा। ठीक, ये रहा इलेक्ट्रीशियन का। अब यदि हम फिटर की बात करते हैं तो फिटर पे सिर्फ दो क्वेश्चन दिया गया है, एक है 200 नंबर का, एक है 70 यानी 40 नंबर का। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन 40 नंबर का दिया गया, इसमें सिर्फ लिखना है। और सेकंड नंबर जो है इसमें आपको डायग्राम दिया, डायग्राम बनाना है, डायग्राम के बारे में बताना है। तो आपको फिटर की भी मैं बता देता हूँ कि पेपर इसी तरह आता है, ज़्यादा टफ नहीं आता। बस ये मार्किंग दी गई है डायग्राम में, इस मार्किंग के हिसाब से आपको इस डायग्राम का बिल्कुल प्रॉपर तरीके से बनाना है। रेडियस दिया गया है, त्रिज्या दी गई है, कितना आपका लंबाई है, कितना चौड़ाई है, सारी चीज़ें हम मेंशन की गई है। तो आप लोग बिल्कुल घबराइए नहीं, आपका पेपर बहुत अच्छा जाएगा, आप लोग बस तैयारी कर लीजिए। छात्रों, ये चैनल पे नए जुड़ गए हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। आपके पास नई नई अपडेट मैं लेकर हरदम आता रहता हूँ। ठीक, यदि आपको किसी भी प्रकार के डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हो, और मैं यही करूँगा कि आपका कोई भी डाउट होगा तो मैं ज़रूर उसका सलूशन करूँगा। Thank you.